अस्सलाम वालेकुम, good morning everyone, welcome back to the channel. Friends, आज मेरा स्विट्ज़रलैंड में आखिरी दिन था। आज मैं यहाँ से वापस जा रहा हूँ और यहीं पे इस सीरीज़ को ख़त्म करेंगे। ये पीछे आप देख सकते हैं जो हॉस्टल है, इसमें मैं रात को रहा हूँ। और जो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, पूरे यूरोप में ही तकरीबन हर चीज़ बड़ी साफ़ सुथराई से, स्पेशली कंस्ट्रक्शन का काम होता है, लेकिन यहाँ पे बड़ा ही मुनज़्ज़म तरीके से ये लोग कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। मैं फ्रंट कैमरे से आपको दिखाता हूँ। ये देख रहे हैं मेरे सामने एक कंस्ट्रक्शन साइट और कैसे इन्होंने सारा सामान, ब्लॉक्स और कंस्ट्रक्शन मटेरियल बड़े तरीके के साथ रखा हुआ है और पब्लिक को ये फील नहीं होने देते कि यहाँ पे कोई काम हो रहा है। सारे यूरोप में ही तकरीबन ऐसे ही है, लेकिन इनका बहुत ही मुनज़्ज़म तरीका है स्विट्ज़रलैंड का। स्विट्ज़रलैंड में हर चीज़ ऐसे सफाई सुथराई के साथ और सलीके के साथ की जाती है कि अनबिलीवेबल। और आज मेरा लास्ट डे था, तो आज यहाँ हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी है। वैसे पूरा वीक बहुत अच्छा गया, सनी था, थोड़ा बहुत क्लाउडी, लेकिन ज़्यादातर सनी रहा। और मई का महीना वैसे इस इलाके में, इटली स्विट्ज़रलैंड में बारिश का वेदर होता है, लेकिन मेरे स्टे के दौरान इतनी बारिश नहीं हुई। तो पीछे पहाड़ आप देख सकते हैं क्या सीन पेश कर रहे हैं। अभी मैं जा रहा हूँ स्टेशन की तरफ और स्टेशन से मैं जाऊँगा जिनेवा एयरपोर्ट पे। जिनेवा एयरपोर्ट से मेरी वापसी की फ़्लाइट है लिस्बन की। स्विट्ज़रलैंड के नोट बहुत खूबसूरत है यार। अब तक जितने भी मैंने नोट देखे हैं दुनिया में, इतना कलरफुल नोट मैंने नहीं देखा। बहुत प्यारी करेंसी है इनकी। बहुत ही प्यारा वेदर है आज, इतनी सर्दी नहीं है, पंद्रह सोलह टेम्परेचर होगा। ये सामने इनका शॉपिंग मॉल है मिग्रोस। और ओवरऑल फ्रेंड्स, आज मेरा लास्ट डे है, थोड़ा आपको कंक्लूजन बताता चलूँ। स्विट्ज़रलैंड बहुत ही एक्सपेंसिव कंट्री है, है वेल डिसिप्लिन, बहुत सफाई सुथराई यहाँ पे, हर चीज़ बड़ी प्लानिंग के साथ होती है और यानी कि हाई स्टैंडर्ड्स। अब तक जितने भी मैंने कंट्रीज़ विज़िट किए हैं ये टॉप पे है। तो अभी मैं इंटरलाकन वेस्ट ट्रेन स्टेशन पे पहुंच चुका हूँ। ये सामने स्टेशन की बिल्डिंग है और यहाँ से मेरी ट्रेन है अभी दस पंद्रह मिनट के बाद जिनेवा एयरपोर्ट की, और वहाँ से मेरी वापसी है।
अगर आप ज़्यूरिख से या मुल्क के किसी दूसरे एरिए से जिनेवा के एयरपोर्ट पर आ रहे हैं तो ट्रेन यहाँ नीचे आपको उतारेगी। बिल्कुल नीचे ट्रेन स्टेशन है और जो ही आप ऊपर आते हैं तो आप एयरपोर्ट के अंदर आ चुके हैं। अगले व्लॉग तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।